रंगों के पर्व होली पर बाजारों में रोनक दिखाई दी, सुभा से दुकानों पर ग्राहकों की भीड दिखाई दी, छोटे बच्चे पिछकारी खरीदते नजर आए तो युवा केमिकल रहित रंग खरीदने पहुँच रहे थे बाजारों में सबसे ज्यादा बिक्री हर बल गुलाल की हुई, दुकानदारों की माने तो बीते दो सालों से कोरोना महामारी के दोरान बाजार बिलकुल मंद रहे लेकिन इस वर्ष बाजारों में रोनक लोट आई है और ग्राहक जम कर खरीदारी कर रहे हैं, इस वर्ष व्य तो फिर भी पिक्रा एक दर्खा वो ख़त्म हो चुका है तो ऐसे में कितमी रोनक है बजार में रोनक बड़ी है इस तेम थोड़ी सी कम है दुपैर का टैम है शाम कल भी रोनक होती आज भी बहुत रोनक मिलेगी तेक है ग्राक के तुमी सेल में कितना फरक पड़ा है पहले से पिछली बार थो थोड़ा सेल में फरकता मगर इस बार जो है ग्राक का पैर दुबारा वापिस आ गिया है रंग हो गुलाल हो अरबल गुलाल ज्यादा पिक रहा है काफी सारी समझ आ रही है लोगों के पीछी है और इस साल होली का जो जो सेलिब्रेट करने के लिए एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जो है अब बाजार में बहुत ही उमंग दिखाई दे रही है यहां पर कलर्स इफलेबल ली है शौप्स के ऊपर इवन यहां पर लोग जो सेलिब्रेट करने उन्हों ने पहले ही जो अपने अवास सेलिब्रेट कर लिया है इस बार की होली बहुत इच्छ होने वाली है आप सबी चाहर है जिसकी वजह से हमें बहुत खुशी होती है अब जिस तरीके से पिछला बेलकुल जो आने वाली पीडी हमारी बूलती जा रही है जिसमें इसका पल यह जो हमारा कोरोना यह घातक हुआ है लेकिन आज के टाइम में बच्चों में बड़ों में सभी को एक उ बहुत पहले जैसी तो नहीं लेकिन पहले से पिसले साल से बहुत अच्छी जादा रोनक है इस बार और अब ही से मेरे हिसाब से अभी जो मैं देख रहा हूं तीन चाठ दिन से तो मैं देख रहा हूं मार्कीट में भी स्कूलों में भी हर जगह पर रंग लगा कि रोग प्यार बाट रहे हैं और अपना त्यो आर को एंजोई कर रहे हैं